एग्जाम्पल नंबर वन है, read the following information carefully and answer the questions given below. आपको बोला गया नीचे दी हुई इन्फॉर्मेशन को आपने बड़ी केयरफुली पढ़ना है और नीचे दिए हुए आंसर्स के आप क्वेश्चंस के आपने आंसर देने हैं। ठीक है, आपको इन्फॉर्मेशन क्या दी है, A plus B means A is son of B. जो बीच में प्लस लगा है ना, ए और बी के बीच में प्लस, प्लस का मतलब क्या है, son. A is son of B means A बेटा है बी का। ए माइनस बी का मतलब क्या है, A is wife of B. A क्या है, वाइफ है, पत्नी है बी की। A multiply B means A is brother of B. इसका मतलब क्या है, ए क्या है, भाई है बी का। A divide B means A is mother of B. जो डिवाइड है ए डिवाइड बी, इसका मतलब क्या है, जो ए है वो माँ है किसकी, बी की। And A equal to B, A equal to B का मतलब क्या है, means A is sister of B. A क्या है, बहन है बी की। ओके, अब हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन हमारे पास है, what does P plus R minus Q means. आपसे पूछा गया है P plus R minus Q का मतलब क्या है। देखो ऐसे क्वेश्चन कैसे करने हैं, बड़े सिंपल है, मैं एक छोटा सा रूल बताऊंगा, आपने वो फॉलो करना है। ठीक है, देखो ये प्लस का मतलब ऊपर जहाँ कहीं पे प्लस आया ना, वहाँ पे देखो यहाँ पे प्लस आया है, और प्लस का मतलब क्या है, सन। प्लस का मतलब क्या है, सन। सन कौन, पहले वाला, जो प्लस के पहले आएगा। पहले कौन आया, लेफ्ट साइड पे कौन आया, ए आया, वो बेटा होगा राइट साइड वाले का। राइट साइड पे मतलब कि दाहिने हाथ पे कौन आया, बी आया, मीन्स पहले वाला दूसरे का बेटा होगा। ठीक है, तो यहाँ पे कौन आ रहा है, यहाँ पे पहले पी आ रहा है और बाद में कौन है, आर आ रहा है। मीन्स इसका मतलब क्या है, पी प्लस आर का मतलब, पी प्लस आर का मतलब है P is son of R. ठीक है, आपने पी प्लस आर की वैल्यू निकाल ली। ठीक है, आगे है आर माइनस क्यू। आर को फिर से उठा लेना आपने, पहले पी प्लस आर को उठाया, ठीक है, इतना उठाया। अब क्या पकड़ना आपने, अब आपने आर माइनस क्यू उठाना है, प्लस छोड़ देना आर माइनस क्यू, क्योंकि बीच में माइनस है ना, तो आर माइनस क्यू की का मतलब क्या बनेगा, अभी देख लेते हैं। माइनस का मतलब क्या है, माइनस का मतलब है वाइफ, लिखा है ना, ए माइनस बी का मतलब क्या है, A is wife of B, means जो पहले है वो वाइफ होएगी दूसरे की। तो यहाँ पे आर माइनस क्यू का मतलब क्या बना, आर इज वाइफ ऑफ किसकी, क्यू की, क्योंकि यहाँ पे, यहाँ पे ए और बी की बात करी गई, यहाँ पे आर और क्यू की करी गई है, तो ए और बी की जगह क्या आ जाएगा, आर और क्यू आ जाएगा। अब हमें ये चार ऑप्शन दिए हैं, इनमें से बताना है कि कौन सी ठीक है। उससे पहले जो इन्फॉर्मेशन मैंने बनाई है उसको प्लॉट कर लेता हूँ, उसको बना लेता हूँ। P is son of R बनाओ, ये पी आ गया, पी किसका बेटा है, प्लस लगाओ, प्लस मतलब बेटा है किसका, आर का।
ठीक है। आर का भी जेंडर नहीं पता, ये वाली इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ प्लॉट कर दी। आगे बोला है R is wife of Q, जो आर है पत्नी है, वाइफ आ गई ना तो आर के ऊपर माइनस आ जाएगा। किसकी पत्नी है? क्यू की, और क्यू के ऊपर क्या आ जाएगा? प्लस आ जाएगा, क्योंकि क्यू क्या है? मेल है, इसका हस्बैंड है। और इन दोनों के एक हर्ट के अंदर डाल लो, जिससे ये क्लियर हो गया एक मैरिड कपल है, शादीशुदा एक जोड़ा है, ठीक है। और पी क्या है? आर का बेटा है। अगर आर का बेटा होगा तो पी क्यू का भी बेटा होगा, क्योंकि आर और क्यू क्या है? दोनों पति पत्नी है। चलो जी, पहला ए, जो ए आपका ऑप्शन है उसमें लिखा है Q is father of P, जो क्यू है वो पी का फादर है, ठीक है क्या? हाँ बिल्कुल ठीक है। Q is son of P, Q क्या है? पी का सन है? नहीं, ये गलत है। क्यू तो क्या है? पी का फादर है, है ना, यहाँ फादर है ना, देखो। अगला है Q is uncle of P, Q P का अंकल है क्या, चाचा या मामा है? नहीं, क्यू तो क्या है भाई? क्यू तो क्या है? फादर है। यहाँ पे क्या आना चाहिए था? फादर। यहाँ पे भी क्या आना चाहिए था? फादर, ठीक है। ये भी गलत हो गया। लास्ट डी ऑप्शन है Q is brother of P, Q क्या है? भाई है पी का, क्यू पी का भाई है, गलत है यार, पहले ऑप्शन में हो गया वैसे हमारा आंसर। तो क्यू क्या है? पी का फादर है, तो ये भी गलत हो गया। तो ऑप्शन क्या आएगा हमारा? ए ऑप्शन, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर वन का ही क्वेश्चन नंबर टू करना है। अब यहाँ पे क्या है, what does P into R divide by Q means. आपसे बोला गया P multiply R divide Q का मतलब क्या है। इसको करना है हमने, पहले पी और आर को उठाओगे आप इतने को, ठीक है, फिर क्या उठाओगे आर डिवाइड बाय क्यू। इसमें से दो निकालने, एक निकालना है पी मल्टीप्लाई आर और दूसरा क्या निकालना है आर डिवाइड बाय क्यू। दो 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 इकट्ठे उठाने और उनके बीच में जो साइन लगा हुआ है वो भी उठा लेना है आपने, ठीक है। तो ये दो इन्फॉर्मेशन निकली। मल्टीप्लाई का मतलब कहाँ पे है, देखो मल्टीप्लाई यहाँ पे आया है। ए मल्टीप्लाई का मतलब क्या है, A is brother of B, A क्या है भाई है, तो मल्टीप्लाई का मतलब क्या है भाई। तो क्या आ जाएगा पी इज ब्रदर, पी क्या है भाई है, किसका, ऑफ आर, ठीक है। और जो दूसरी इंफॉर्मेशन है डिवाइड वाली है, आर डिवाइड क्यू। तो डिवाइड का मतलब क्या है, डिवाइड का मतलब यहाँ पे आया है, डिवाइड का मतलब क्या है, A is the mother of B, means जो पहले वाला जो ए है वो दूसरा जो बी है उसका क्या है, मदर है। तो आपका यहाँ पे पहले कौन है, आर है, और बाद में क्या है, क्यू है। मीन लेफ्ट साइड पे आर है और राइट साइड पे क्यू है। तो आर क्या बनेगी, माँ बनेगी, R is the mother of किसकी, वहाँ पे बी थी, यहाँ, यहाँ पे क्यू है, ठीक है। हो गया हमारा, ये दोनों इन्फॉर्मेशन निकाल लिया। अब इसको प्लॉट करते हैं, प्लॉट करते हैं जी, चलो जी प्लॉट करते हैं। प्लॉट कैसे करना है, P is brother of R, P भाई है किसका, आर का, आर बनाओ, उसका भाई बनाओ पी, उसके ऊपर लगाओ प्लस, क्योंकि पी भाई है आर का, आर का भी पता नहीं, आई आर मेल है फीमेल, आर के बारे में भी कुछ नहीं पता, पर आर का भाई पी है, वो पक्का हो गया कि पी के ऊपर क्या आएगा, प्लस आएगा, वो मेल है। दूसरी इन्फॉर्मेशन आपको पता है R is mother of Q, R के बारे में पता लग गया, आर क्या है, मदर है, मीन्स क्या आएगा, आर के ऊपर प्लस आएगा, ठीक है। किसकी, सॉरी आर के ऊपर क्या आएगा, माइनस आएगा। क्यों माइनस आएगा, क्योंकि आर क्या है, माँ है, तो माँ के ऊपर क्या लगेगा हमारा, माइनस लगेगा, ठीक है। आर का जेंडर क्या है, फीमेल है, तो माइनस आएगा, माँ है किसकी, क्यू की, क्यू नीचे आ जाएगा, ठीक है। क्यू के बारे में कुछ नहीं पता, क्यू के बारे में आपको कुछ नहीं बताया, मेल या फीमेल है, ठीक है। क्यू के जेंडर के बारे में मुझे नहीं पता। अब इन दोनों को मैं हर्ट के अंदर नहीं डालूंगा, क्यों नहीं डालूंगा, क्योंकि ये मैरिड कपल नहीं है। क्यों, पी तो भाई है आर का, ठीक है, ये ऐसे ही रहेगा। चलो पहला ऑप्शन जो आपको दिया है, P is the brother of Q, कह रहा जो पी है वो क्यू का भाई है, नहीं जी, जो पी है वो तो क्यू का क्या आएगा, मामा आएगा। क्यों, क्यू की माँ कौन है, आर, माँ का भाई कौन है, पी, तो क्यू का तो क्या लगेगा, मामा लगेगा, तो गलत। क्या है, पी तो क्या है, ब्रदर तो नहीं है। आ, आगे है P is father of Q, क्या पी क्यू का फादर है, नहीं, ये भी गलत है, मामा है, अभी बताया मैंने। P is uncle of Q, ये ठीक है, पी क्या है, अंकल है, ये वाला ठीक है। P is nephew of Q, नहीं, ये गलत है। तो हमारा ऑप्शन क्या आएगा, C option is correct. Okay, example number one का क्वेश्चन नंबर थ्री करते हैं। आपको बोला गया what does P equal to R plus Q mean. आपको पूछा है P equal to R plus Q का क्या मतलब है। नीचे आपको चार ऑप्शन दिए हैं, ठीक है। पहले इसमें से जो इन्फॉर्मेशन निकलती है आपने वो निकालनी है। कैसे निकालनी है, आपको ये बोला गया है P equal to R plus Q, आपने करना है पहले ये दो उठा लेने हैं पी इक्वल टू आर, फिर आपने उठा लेना है आर प्लस क्यू, ये अलग अलग करके दो बार उठा लेने हैं। पी इक्वल टू आर लेना है एक, और दूसरा क्या लेना है, आ, आर प्लस क्यू, ठीक है। अब इनसे जो इन्फॉर्मेशन निकलेगी वो हम ऊपर से जो हमें पहले जो इन्फॉर्मेशन दी है उसमें से निकालती हैं। इक्वल टू देखो कहाँ पे आया, इक्वल टू यहाँ पे आया है। ए इक्वल टू का मतलब क्या है, A is sister of B, means P क्या होएगी, सिस्टर होएगी आर की। यहाँ पे ए बी है, यहाँ पे पी आर आ गया, तो क्या आ जाएगा, पी इज सिस्टर, पी क्या है, बहन है किसकी, बी की, सॉरी बी नहीं, यहाँ पे क्या आएगा, बी की जगह क्या आएगा, आर आएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्या लिखो, आर। ओके, R plus Q, R plus Q, plus देखो कहाँ पे है, प्लस हमारा यहाँ पे आया है। प्लस का मतलब क्या है, प्लस का मतलब है A plus B means A is son of B, means जो पहले वाला ए है वो दूसरे वाले का क्या है, बेटा बनेगा। तो यहाँ पे आर आ रहा है और क्यू आ रहा है, ए प्लस बी की जगह आर प्लस क्यू है, तो ये क्या बनेगा, R is son of Q. ठीक है, ये दो इन्फॉर्मेशन आपने इसमें से निकाल ली। ठीक है, अब इसको प्लॉट करते हैं। देखो जी कैसे प्लॉट करेंगे। P is sister of R, पहले आर बनाओ, ये रही आर, उसकी बहन बनाओ पी, और पी के ऊपर माइनस लगा लो क्योंकि पी क्या है, फीमेल है, बहन है किसकी, आर की। आगे बोला गया R is son of Q, R बेटा है, किसका बेटा है, बेटा नीचे आता है, किसका बेटा है, क्यू का, क्यू का बेटा है तो आर के ऊपर आएगा प्लस। ठीक है, आर के ऊपर क्या आएगा, प्लस आएगा, क्योंकि आर किसका बेटा है, क्यू का। पहले इन्फॉर्मेशन में क्या बोला था, P is sister of R, P sister है तो इसका मतलब क्या है, जो पी होगी वो बेटी होगी किसकी, क्यू की, क्योंकि बोल दिया जो आर है क्यू का बेटा है और पी आर की बहन है, तो इसका मतलब क्या, पी क्या होगी, बेटी होगी क्यू की। ठीक है, ये हमने इन्फॉर्मेशन निकाल ली है। चलो जी, ए ऑप्शन क्या है, पी के बारे में बताना है, पी क्या लगती है क्यू की। हमारे हिसाब से तो पी क्या लगती है, बेटी लगती है। यहाँ पे उन्होंने आंट लिखा है, गलत, P is not aunt of Q, P is daughter of Q. Second option में हमें हमारा आंसर मिल गया, P is the daughter of Q. तीसरे ऑप्शन में P is niece of Q, ये भी गलत है। P is sister of Q, ये भी गलत है। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या आएगा, B. Okay, example number one का क्वेश्चन नंबर फोर है, what does P equal to R divide Q means. आपने बताना है P equal to R divide Q का क्या मतलब है। आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं। चलो सबसे पहले क्या करना है आपने, आपको क्या बोला हुआ, P equal to R divide by Q, इसका मतलब बताना है। इसमें क्या है, देखो दो साइन आ रहे हैं, इक्वल टू आ रहा है, एक डिवाइड आ रहा है। आपने जो इक्वल टू है वो पी और आर के बीच में है, इन दोनों को पकड़ लेना है, और जो दूसरा आपका साइन है वो डिवाइड है, वो आर और क्यू के बीच में, आपने इन दोनों को पकड़ लेना है। ठीक है, तो पहले मैंने P इक्वल टू आर और दूसरा क्या आपने इंफॉर्मेशन निकाली, आर डिवाइड क्यू। ठीक है, पी इक्वल टू आर से क्या इंफॉर्मेशन निकलेगी, पी इक्वल टू आर से इंफॉर्मेशन निकलेगी, देखो इक्वल टू यहाँ पे लगा हुआ है, A equal to B, A equal to B का मतलब क्या है, A is sister of B, तो यहाँ पे पी इक्वल टू आर का मतलब क्या आ जाएगा, P is the sister of R, ठीक है। ए और बी की जगह क्या आ गया, पी और आर आ गया। जो दूसरी आपकी एक कंडीशन जो इसमें से निकाली है आपने, आर डिवाइड क्यू। अब डिवाइड कहाँ पे आया है, डिवाइड आपका कहाँ है, डिवाइड यहाँ पे आया है। और डिवाइड का मतलब क्या है, divide means A is mother of B. यहाँ पे ए प्लस बी है, सॉरी ए डिवाइड बी है। ए डिवाइड बी का मतलब क्या है, A is mother of B. तो यहाँ पे आर डिवाइड क्यू का मतलब क्या आ जाएगा, R is the mother, R is the mother of Q, ठीक है। ये दो इन्फॉर्मेशन आ गई। आप अब इनको प्लॉट कर लेते हैं, ठीक है। प्लॉट कैसे करना है आपको बताता हूँ। पहले P is sister of R, R की सिस्टर बनाओ पी, पी के ऊपर लगाओ माइनस, क्यू लगाया क्योंकि पी का जेंडर क्या है, फीमेल है, बहन है आर की। और जो दूसरी कंडीशन है उससे इन्फॉर्मेशन क्या निकली है, R is the mother of Q, R माँ है क्यू की, तो क्यू कहाँ आएगा, नीचे आएगा, और आर के ऊपर आ जाएगा माइनस, क्योंकि आर क्या है, माँ है किसकी, क्यू की। क्यू के जेंडर के बारे में आपको कुछ नहीं बताया, ठीक है। आपको क्या पता लगा, जो पी है बहन है किसकी, आर की, और आर का आगे बच्चा कौन है, क्यू है। उल्टा बोलूँ तो क्यू की माँ कौन है, आर है, ठीक है। अब आपको चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सी ट्रू है वो आपने बतानी है। P is the aunt of Q, जो पी है वो क्यू की आंट है। देखो क्यू, क्यू की माँ, माँ की बहन, माँ की बहन क्या होती है, मासी। मासी को क्या बोलते हैं, मौसी, या फिर मासी को क्या बोलते हैं, आंट बोलते हैं। तो आपका जो ए ऑप्शन है वो बिल्कुल ठीक है। सेकंड भी चेक कर लेते हैं। P is the sister of Q, जो पी है वो क्यू की सिस्टर है, नहीं, अभी तो बताया क्या है, मौसी है, मासी है, मीन्स क्या है, आंट है, ये गलत हो गया। Q is the niece of P, जो क्यू है वो पी की नीस है, नहीं बता सकते क्योंकि क्यू का जेंडर ही नहीं पता। एक बात पक्की है, क्यू नीस या नेफ्यू होगी, होगा, ठीक है। क्यू या तो नीस होगी या फिर नेफ्यू होगा। क्यों, पी की बहन की आगे बच्चा है, तो जो बहन का आगे बच्चा होता है या तो वो लड़का होगा लड़की होएगी, अगर लड़का होएगा तो नेफ्यू होगा, अगर लड़की होएगी तो नीस होएगी। तो नीस तो नहीं कह सकते, नेफ्यू भी हो सकता है, आपको क्यू का जेंडर नहीं पता। लास्ट में बोला गया Q is the daughter of P, Q P की, सॉरी जो क्यू है वो पी की क्या डॉटर है, गलत है। डॉटर देखो क्यू के जेंडर के बारे में ही नहीं पता तो डॉटर कैसे बोल दिया उन्होंने, और ऊपर से वो पी की डॉटर तो दूर दूर तक लगे भी नहीं, लगेगी भी नहीं अगर ये फीमेल होती, वो तो पी की क्या लग रही है, नेफ्यू या फिर नीस लगेगी, है ना। तो ये क्या हो गया, गलत हो गया। जो क्यू है वो पी, पी का नेफ्यू या फिर नीस लगेगी, जो कि कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। आपका आंसर क्या आएगा, ए आएगा, ओके।